हेलो दोस्तों, हमारे चैनल vs online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर यानी कि बिलासपुर यूनिवर्सिटी में फाइनल ईयर का result अभी तक नहीं आया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि फाइनल ईयर का result कब तक जारी होगा, इसके बारे में एक बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की यह दैनिक भास्कर द्वारा प्रकाशित किया हुआ मीडिया रिपोर्ट है। इसमें बताया जा रहा है कि अटल यूनिवर्सिटी से जो कॉलेज संबद्ध नहीं, उनका result जारी करेगा अब यूनिवर्सिटी। दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर और यहाँ पर शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय रायगढ़ यहाँ पर एक ही हुआ करते थे, लेकिन दोनों यूनिवर्सिटियाँ अभी अलग हो गई है। लेकिन दोस्तों, फाइनल ईयर का result है वह जो है कौन यूनिवर्सिटी जारी करेगी, इस संबंध में अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ था। इसी कारण सभी कैंडिडेट के यहाँ पर फाइनल ईयर का result अभी तक जारी नहीं हुआ है। तो दोस्तों, इस बारे में यह मीडिया रिपोर्ट आया हुआ है। इसमें बताया जा रहा है कि अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय और शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय में यहाँ पर स्नातक अंतिम वर्ष के जो है बावन हजार अंठावन छात्रों का result यहाँ पर रुका हुआ था, क्योंकि दोस्तों दोनों यूनिवर्सिटी में सही तरह से समझौता नहीं हुआ था कि result कौन जारी करने वाला है। दोस्तों, इसी संबंध को लेकर दोनों यूनिवर्सिटी के कुलपतियों द्वारा लगातार दो दिनों तक यहाँ पर जो बैठक चली है और यहाँ पर आखिरकार दोस्तों एक फैसला आया हुआ है, जिसमें शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय का भी result अब बिलासपुर यूनिवर्सिटी को जो है निकालना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय का फाइनल ईयर का जो फॉर्म है वह बिलासपुर यूनिवर्सिटी के द्वारा ही भरा गया था और जो है एग्जाम भी बिलासपुर यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराई थी। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर टॉप टेन लिस्ट के बारे में बात किया गया है कि यहाँ पर चालीस कैंडिडेट को यहाँ पर जो है टॉप टेन में गोल्ड मेडल दिया जाता था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है अटल यूनिवर्सिटी जो है शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय दोनों मिलाकर यहाँ पर जो result जारी करने वाले हैं, जिसमें दोस्तों टॉप टेन में जो है शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय के भी कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा, जिससे जो है बिलासपुर यूनिवर्सिटी के कैंडिडेट के यहाँ पर नुकसान होते दिख रहा है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर किन किन विभागों में कितने सारे कैंडिडेट हैं यह पूरा डिटेल दिया गया है। B A, B S C, B com और बी सी ए में यहाँ पर रेगुलर और प्राइवेट कैंडिडेट के बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया है। इसके साथ ही दोस्तों नीचे बताया गया है कि जो तकनीकी समस्या को दूर किया गया है, अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय के कुलपति द्वारा कहा गया है कि जो तकनीकी समस्या थी उनको लेकर जो है बैठक का निर्णय लिया गया था। चूंकि परीक्षा जो अटल यूनिवर्सिटी ली थी, इसलिए दोस्तों result भी अटल यूनिवर्सिटी यहाँ पर जारी करने वाली है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि result कब तक जारी हो सकते हैं। आप सभी को पता ही है कि लगातार छात्र अपने result का जो है मांग कर रहे थे, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को अगले क्लास में एडमिशन लेना है और बहुत सारे छात्रों के यहाँ पर जॉब के लिए अपने result का जो है वेट कर रहे थे। लेकिन दोस्तों इसी समस्या को देखते हुए result जारी नहीं हुआ था। दो दिनों तक चले मीटिंग में इस समस्या को दूर कर लिया है। अब जो है result कौन यूनिवर्सिटी जारी करेगा यह तय हो गया है, जिससे यही आशा लगाया जा रहा है कि बहुत ही जल्द यानी इसी सप्ताह में आपका result जारी हो सकता है। I hope दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।